हेलो दोस्तों, 7k Kitchen में आपका फिर से स्वागत है। तो दोस्तों आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ तीन प्रकार के सैलेड। और सैलेड खाना किसको पसंद नहीं है, गर्मी में वैसे भी रोटी खाने का किसी का मन नहीं करता। तो अगर आपके घर भी कोई मेहमान आ रहा है तो सैलेड को इस तरह से अगर आप सर्व करेंगे ना तो सभी देखते रह जाएँगे और बहुत ही अच्छी लुक देगा। और ये है cucumber salad और गर्मियों में तो सैलेड बहुत ही जरूरी होता है। तो चलिए करते हैं, सबसे पहले हम बनाएँगे cucumber salad. तो यहाँ पे मैंने खीरे को अच्छे से काट लिया है। पहले तो सबसे पहले वॉश कर लेंगे, तो इस तरह से दोनों साइड से इसे काट लेंगे। तो इस तरह से दोनों साइड से काटने के बाद दोस्तों इसे काटेंगे हम बीच में से, वो भी लंबा लंबा। तो अगर इस तरह से आप सैलेड सर्व करेंगे ना किसी के आगे तो बहुत ही अच्छा इंप्रेशन पड़ता है और बहुत ही tasty लगता है ये सैलेड, और मज़ा आ जाता है गर्मियों की रोटी खाने का। तो, तो इस तरह से हम काटेंगे इसे। तो इस तरह से लंबा लंबा काटने के बाद दोस्तों अब हम इसे प्लेटिंग करेंगे। तो प्लेट में हमने रख लिया है भुना हुआ जीरा डालेंगे इसके ऊपर। तो भुना हुआ जीरा डालने के साथ दोस्तों इसके ऊपर डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। भुना हुआ जीरे की वीडियो भी मेरे चैनल पे आपको मिल जाएगी किस तरह से भूनना है। तो उसके बाद हमने डाला है यहाँ पे स्वाद अनुसार नमक और लाल मिर्च पाउडर। तो लाल मिर्च पाउडर डालेंगे हल्की हल्की दोस्तों, ज़्यादा नहीं डालेंगे। तो अब इसको करेंगे हम सर्व, वो भी नींबू के साथ, नींबू के रस के साथ। तो अब आपके घर भी कोई मेहमान आ रहा है तो इस तरह से cucumber का salad जरूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही tasty लगता है और मज़ा आ जाता है रोटी खाने का, दुगना हो जाता है स्वाद रोटी का। तो लीजिए बनकर तैयार हो गया cucumber salad. तो इस तरह का सैलेड अगर आप सर्व करेंगे ना तो लोग खुश हो जाएँगे, मेहमान तो बहुत ही खुश होंगे। तो चलिए अब हम लेमन को किस तरह से कट कटिंग करके सर्व करें वो भी मैं आपको सिखाऊँगा। तो यहाँ पे मैंने ले लिया एक नींबू। तो नींबू को दोस्तों आज हम करेंगे बहुत ही अच्छी तरीके से सर्व, वो भी सूरजमुखी की फूल की तरह। तो उसके लिए हमने करना क्या है, एक नींबू लेके उसे साइड से कट कर लेना है। तो इस तरह से कट करेंगे दोनों साइड से। तो यहाँ से भी इस साइड से कट कर लेंगे और दोनों साइड से कट करके अब हमें लेना है बीच वाला पार्ट। तो बीच वाले पार्ट में से सबसे पहले तो हम बीज निकाल देंगे इसके अंदर से, और इस तरह से जो ये बीच का पार्ट है ना, इसको हम चाकू की मदद से कट करेंगे। ये देखिए इस तरह से जो लाइन बनी हुई है ना आपके इसकी, तो उस तरह से इसमें सब पे कट लगा देंगे और सेपरेट कर देंगे। तो अब हमने क्या करना है, इसको हम बीच में से प्रेस करके पलट देंगे और बिल्कुल सूरजमुखी का फूल बनता है दोस्तों ये, बहुत ही अच्छा। अगर इस तरह से सर्व करेंगे ना तो रोटी खाने वाले को तो मजा मजा आएगा ही, देखने वाले को और भी ज्यादा मजा आएगा। तो देखिए इस तरह से अब हम इसे पलट देंगे। तो यहाँ से प्रेस करना है और इस तरह से इसे घुमा देंगे। तो लीजिए ये देखिए तैयार हो गया हमारा बहुत ही अच्छा सूरजमुखी का फूल। ये नींबू को इस तरह से आप एक बार सर्व सैलेड में करेंगे ना दोस्तों तो मजा ही आ जाएगा। तो ये जो हमारा जो साइड का पार्ट था उसको हम लगाएँगे बीच में, और ये हमारा सूरजमुखी का फूल बनकर तैयार हो गया। तो ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है ये सैलेड के अंदर, तो ये बहुत ही सुंदर लगता है। तो इस तरह से कुछ डेकोरेट करेंगे ना तो दोस्तों खाने का मजा दुगना हो जाता है। तो चलिए अब हम कच्चे आम का भी सैलेड बनाएँगे।
तो कच्चे आम आजकल मार्केट में दोस्तों गर्मी है, बहुत ही अच्छे आ रहे हैं तो इस तरह से कच्चा आम ले लेंगे। तो कच्चे आम को सबसे पहले तो अच्छे से वॉश करेंगे और इसको इस तरह से कट करेंगे। लंबा लंबा कट करेंगे। तो इस तरह से लंबे लंबे कट करेंगे और कट करने के बाद अब हम इसमें लगाएँगे बीच में कट। तो ये ज़्यादातर चेन्नई में चलता है दोस्तों, ये चेन्नई स्टाइल है। तो इस तरह से करेंगे और फ्लावर बनाएँगे इसका बहुत ही अच्छा सा। तो ये देखिए, इस तरह से ये खुल जाता है। तो यहाँ पे मैं छोटा छोटा और कट लगाऊँगा। तो कट लगाने के बाद दोस्तों इसके अंदर लगाएँगे हम मसाला। तो ये देखिए, इस तरह से कट लगाते जाना है इसके अंदर। ये देखिए, इस तरह से कट लगा लेंगे। तो चलिए इसका मसाला बनाते हैं। तो यहाँ पे मैं लूँगा लाल मिर्च पाउडर और स्वाद अनुसार लूँगा नमक। तो इन दोनों को मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद इसको इसमें लगाएँगे। और अभी मैं आपको बताऊँगा इसको टूथपिक से किस तरह से इसका फ्लावर बनेगा और बहुत ही tasty सुंदर फ्लावर बनता है ये। और खाने का तो मज़ा ही दुगना होता है इसे। तो इस तरह से ये देखिए, इसको अच्छे से कोट कर लेंगे दोनों साइड से। तो अब इस तरह से टूथपिक की मदद से ना हम इसका फ्लावर बना लेंगे। इस तरह से इसे मोड़ना है और टूथपिक लगा के इस पर फ्लावर बना लेंगे। तो लीजिए बनकर तैयार हो गए हैं, बहुत ही सुंदर से फ्लावर। और आप अगर इस तरह से सर्व करेंगे ना तो देखने वाला बहुत ही खुश हो जाएगा। तो ये तीनों तरह के सैलेड अगर आप किसी के सामने पेश करेंगे ना दोस्तों तो बहुत ही अच्छा लगेगा और खाने में बहुत ही स्वाद आएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।